Hello guys, welcome back to my channel. तो भाई इस वीडियो के अंदर मैं आपको करंट सिनेरियो के हिसाब से यानी कि 2024 के हिसाब से आपको ipu की बेस्ट एवर choice filling देने वाला हूं। इस वीडियो के बाद आपको choice filling से रिलेटेड कोई भी और वीडियो देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि भाई इसी वीडियो में मैं आपको पूरी choice filling दिखाऊंगा और आपको बताऊंगा कि ये मैंने नंबर वन पे क्यों रखा और ये नंबर टू पे क्यों रखा। ऐसे सारे के सारे रीजंस दूंगा ताकि आप अपने लिए अपनी बेस्ट choice filling बना सकें। एंड अगर पूरा ऑर्डर देखते हो तो काफ़ी सारी नई नई चीज़ें सीख रहे होगे Counselling से रिलेटेड। एंड भाई अगर आप चाहते हो कि आपकी ipu जोसा या किसी भी Counselling से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस ना हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर ज़रूर कर लेना, क्योंकि इसी चैनल पे मैं आपको सारी की सारी अपडेट्स देता रहता हूँ ताकि आपका कोई भी इंपॉर्टेंट सर्कुलर या नोटिस कहीं मिस ना हो जाए। तो भाई अब बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट करे सीधा चलते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर। तो भाई यहाँ पे आपको choice filling दिख रही होगी। तो यहाँ पे भाई मैंने देखो usict की CSE को नंबर वन चॉइस पे रखा है, स्टिल कि वो डुअल डिग्री है, बट भाई वो इसलिए रखा है क्योंकि वो चेंज भी हो जाती है। एंड भाई रीजंस ये है क्योंकि भाई सबसे पहले तो अपना सरकारी कॉलेज है, ठीक है, अपना आपको सरकारी डिग्री मिल रही होती है, साथ में फीस जो है इसकी वो काफ़ी ज़्यादा कम है एज़ कंपेयर टू अगर आप mait से कंपेयर करोगे या बाकी ipu कॉलेज से कंपेयर करोगे तो भाई लगभग आधी फीस है usict में। एंड भाई कैंपस लाइफ जो है usict की काफ़ी ज़्यादा अच्छी है as compare to other ipu colleges, ठीक है। अगर कैंपस देखोगे आप usict का तो भाई काफ़ी बड़ा कैंपस आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। mait से कंपेयर करोगे तो काफ़ी बड़ा है और काफ़ी अच्छा कैंपस है भाई, ठीक है। और फेस्ट जो हो रहे होते हैं आपके सारे, जो भी ipu के फेस्ट हो रहे होते हैं वो अपना मेन कैंपस में ही हो रहे होते हैं, जो कि आपका usict है वो मेन कैंपस है, ठीक है। तो फेस्ट सारे यहीं पे हो रहे होते हैं। तो भाई कैंपस लाइफ के हिसाब से काफ़ी बच्चों को पता नहीं होता कि usict का कैंपस अच्छा है, उन्हें लगता है कि ipu का कॉलेज होगा तो अच्छा नहीं होगा, बट काफ़ी अच्छा कैंपस यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होता है और फेस्ट वगैरह भी अच्छे देखने को मिल रहे होते हैं। और यहाँ पे मैंने CSE को CSAI से ऊपर रखा है, आप चाहो तो CSAI को भी ऊपर रख सकते हो, बट मैंने इसलिए रखा है क्योंकि आ, कुछ कंपनीज होती हैं जो कोर ब्रांच को लाइक कोर CSE को ज़्यादा प्रेफर करती हैं एज़ कंपेयर टू स्पेशलाइजेशन, ठीक है। फिर मैंने अपने आपके फेवरेट कॉलेज यानी कि mait की CSE को रख दिया है, ठीक है। शिफ्ट वन वाली को मैंने ऊपर रखा है, शिफ्ट टू वाली को नीचे रख दिया है। बाकी placement में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, दोनों में बराबर होती हैं। फिर मैंने mait की CSAI को रखा है, अगेन आप इसको भी ऊपर रख सकते हो। फिर usict की CSDS को मैंने रखा है, डुअल डिग्री है। मैंने आपको बताया कि बाद में ये चेंज हो जाती है, आप चेंज कर सकते हो इस डुअल डिग्री को अपनी ओनली बीटेक से रिप्लेस कर सकते हो, ठीक है। CSDS रखी है। फिर mait की कंप्यूटर साइंस एंड टेक्नोलॉजी रखी है क्योंकि usict की CSDS भी अपनी स्पेशलाइजेशन वाली ब्रांच है और CST भी स्पेशलाइजेशन ही है, ठीक है। तो मैंने usict को ज़्यादा प्रेफर करा है इसमें। फिर मैंने usict की IT रख दी है डुअल डिग्री। तो भाई अब अगर नीचे चले तो मैंने mait की CSDS को usict की IT के नीचे रखा है क्योंकि भाई एक लोकेशन फैक्टर से भी usict जीत जाता है, क्योंकि भाई मेन द्वारका में अपना सिचुएटेड है।
एंड भाई ये जो ये choice filling ऑर्डर है, ये तो आपका एक जनरलाइज choice filling ऑर्डर है, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि हम आपकी रैंक के हिसाब से best preference order बना रहे हो, जिससे आपको बेस्ट कॉलेज और बेस्ट ब्रांच मिल रही हो आपके इंटरेस्ट और आपकी रैंक के हिसाब से, तो भाई आप हमारा पर्सनल Counselling Support ले सकते हैं, जिसके अंदर हम आपके डॉक्यूमेंट्स भी वेरीफाई कर रहे होंगे, ठीक है। क्योंकि भाई हर साल काफ़ी सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिनकी डॉक्यूमेंट्स में गलती निकलने की वजह से उनकी सीट कैंसिल हो जाती है। उनको लग रहा होता है कि मेरा ऑनलाइन वेरिफिकेशन हो गया है तो भाई मेरे डॉक्यूमेंट सारे ठीक हैं, बट भाई जो आपका मेन वेरिफिकेशन होता है वो आपका फिजिकल वेरिफिकेशन होता है, जब आप कॉलेज जाते हो फिजिकल रिपोर्टिंग के टाइम पे, ठीक है। वहाँ पे काफ़ी सारे बच्चों की गलती निकल जाती है डॉक्यूमेंट्स में, जिसकी वजह से उनकी सीट कैंसिल हो जाती है और उनका पूरा का पूरा साल बर्बाद हो जाता है भाई। एंड भाई इसके साथ साथ आपको मेरा पर्सनल नंबर भी दिया जाएगा, जिससे आपको कभी भी कोई भी प्रॉब्लम में आप पढ़ते हो आप डायरेक्ट मुझे कॉल कर सकते हो, फिर मैं आपके साथ खड़ा हूँगा आपकी प्रॉब्लम में और आपको अपनी प्रॉब्लम से बाहर कैसे जाना है उस पर गाइड कर रहा हूँ। एंड भाई आपकी रैंक के हिसाब से आपको बेस्ट कॉलेज और बेस्ट ब्रांच दिलवाने की जिम्मेदारी हमारी होगी, चाहे वो आपको इंडिया के किसी भी Counselling में मिल रही हो, क्योंकि हमारे इंटरनल कॉन्टैक्ट्स लगभग हर कॉलेज में होते हैं, जिससे हमें पता होता है कि कौन से कॉलेज की कौन सी ब्रांच की प्लेसमेंट्स अच्छी जाने वाली है और कौन सी ब्रांच की प्लेसमेंट अब गिरने वाली है। इसके साथ साथ भाई आपको स्पॉट राउंड का पूरा का पूरा Support दिया जाएगा फ्री में, ठीक है। आपको बताया जाएगा कि आप स्पॉट राउंड में अपनी रैंक के हिसाब से बेस्ट कॉलेज और बेस्ट ब्रांच ले, लेने के लिए कि आप क्या कर सकते हैं। साथ में जो स्कॉलरशिप्स निकल रही होती है कॉलेज के अंदर 100% ट्यूशन फीस पे, वो भी आपको बताया जाएगा कि आपको कहाँ से और कैसे भरनी है। तो भाई मैं आपकी जगह होता तो मैं तो भाई ज़रूर लेता, क्योंकि इतने सारे फीचर्स मिल रहे हैं जो कोई और Counselling सर्विसेज प्रोवाइड करने वाला नहीं दे रहा है। साथ में उन सबसे प्राइस भी सबसे ज़्यादा कम है। एंड भाई प्राइस का मेरे को लगता नहीं कि कुछ ज़्यादा इशू है, क्योंकि भाई जिस कॉलेज में आप 8 से 10 लाख रुपए इन्वेस्ट करने वाले हो, उस कॉलेज को सही कॉलेज को चूज़ करने के लिए अगर आप कुछ सौ रुपये इन्वेस्ट कर देते हो तो मुझे नहीं लगता भाई कुछ भी इसमें दिक्कत वाली बात है। आपका सिर्फ और सिर्फ फ़ायदा ही है इस चीज़ में। एंड भाई अगर आप सिर्फ और सिर्फ अपनी रैंक के हिसाब से best choice filling चाहते हो, ठीक कि आपकी रैंक के हिसाब से best preference order हम आपको बना के दे, तो भाई इसके लिए अलग से ऑफर चल रहा है कि भाई आपको 349 में सिर्फ आपकी Personalized Choice filling आपको बनाई बनाई जाएगी। साथ में आपके कोई भी डाउट्स हैं आप कॉल पे एक, एक से दो कॉल पे आप आ, अपने सारे के सारे डाउट्स को पूछ सकते हैं भाई। एंड ये ऑफर सिर्फ और सिर्फ भाई शुरू के 15 बच्चों के लिए होगा, ठीक है। सो बिना टाइम वेस्ट करे आप जल्दी से एनरोल कर सकते हो। एंड भाई अगर आप चाहते हो एनरोल करना तो भाई डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल्स मिल जाएंगी आपको। मेरे इंस्टाग्राम पे, ईमेल पे या फिर मेरे व्हाट्सएप पे सिर्फ एक मैसेज डाल देना है कि भैया I want your personal counselling support, और व्हाट्सएप का, इंस्टाग्राम का और ईमेल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा भाई। अब आगे बढ़ते हैं अपने preference order के ऊपर। तो भाई यहाँ पे मैंने आपकी मेट की सी एस डी एस के नीचे अपनी मेट की C S A I M L रख दिए, ठीक है। काफ़ी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ पे सी एस क्यों लिखा है, तो भाई सी एस डिपार्टमेंट की ये ब्रांच है ए I am L, तो मैंने इसको C S with A I M L ही लिखा है, ठीक है। एंड भाई सी एस डी एस के मैंने इसको नीचे इसलिए रखा है क्योंकि भाई जो प्लेसमेंट्स हैं, जैसा मैंने ऑब्जर्व किया है, वो आपकी सी एस डी एस की थोड़ी सी कंपैरेटिवली ज़्यादा रह रही होती हैं अपनी C S with A I M L के, ठीक है। उसके बाद अगर हम देखें तो भाई मैंने महाराजा अग्रसेन की I T रख दी है, ठीक है। और placement वाइज थोड़ा मैंने इसको अरेंज करने की कोशिश करी है, ठीक है। उसके नीचे अगर हम देखें तो मेट विद मेट की I T E, मतलब यहाँ पे I T की ही स्पेशलाइजेशन ब्रांच है ये, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो भाई मेट में आपकी थोड़ी सी बहुत ज़्यादा, मतलब काफ़ी सारी ब्रांचेज हैं, ठीक है। टेक ब्रांचेस काफ़ी ज़्यादा हैं और बच्चे भी काफ़ी ज़्यादा हैं, इस वजह से थोड़ी U S I C T के कंपैरिजन में थोड़ी सी यहाँ पे कंपटीशन आपको ज़्यादा मिलेगा प्लेसमेंट में। एंड भाई कट ऑफ थोड़ी इसीलिए U S I C T की ज़्यादा हाई रह रही होती है। एंड भाई अब तो मेरे ख्याल से अपना कट ऑफ लो ही जाने वाली है, क्योंकि राउंड टू के लिए इन्होंने फ्रेश रजिस्ट्रेशन भी ओपन नहीं करे हैं। एंड जो ये हर साल करते थे, ठीक है, वो इन्होंने इस साल ओपन नहीं करे हैं। एंड भाई काफ़ी सारी सीट्स भी यहाँ पे इन्होंने ipu में इंक्रीज कर दी है, तो मेरे ख्याल से लो ही कट ऑफ जाने वाली है आपकी राउंड टू के अंदर भी, ठीक है। और इसके बाद अगर हम देखेंगे तो नीचे चलते हैं, मैंने अपनी फिर रखी है एम एस I T की C S C in shift one, ठीक है। यहाँ पे एम एस I T भी थोड़ा ठीक माना जाता है प्लेसमेंट वाइज अगर ipu में देखें तो। फिर मैंने इसकी सी एस सी की शिफ्ट वन रखी है, फिर शिफ्ट टू रखी है, ठीक है। फिर इसके बाद मैंने एम एस I T की I T shift one रखी है। अगर आपको शिफ्ट शिफ्ट्स में दिक्कत है तो आप एम एस I T की I T की शिफ्ट वन को ऊपर भी कर सकते हो अपनी M S I T C S C shift two से, ठीक है भाई। फिर मैंने एम एस I T की I T shift to वाली रख दी है, क्योंकि भाई शाम का सीन हो जाता है तो थोड़ा आ, कुछ बच्चे होते हैं जो प्रेफर नहीं करते शाम को ट्रेवल करना, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा लेट हो जाता है, स्पेशली गर्ल्स को थोड़ा प्रॉब्लम रह रही होती है इस सिनेरियो में। बाकी इसके बाद अगर हम देखें तो भारतीय विद्यापीठ की मैंने यहाँ पे सी एस सी रख दी है, ठीक है, जो कि प्लेसमेंट वाइज मेरे को ठीक लगता है। इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज काफ़ी आपका भारतीय विद्यापीठ सही कॉलेज माना जाता है, ठीक है। लैब्स भी अच्छी हैं यहाँ पे और मतलब जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो काफ़ी अच्छा है एज़ कंपेयर टू बाकी ipu के कॉलेजेस, ठीक है। फिर यहाँ पे मैंने भारतीय विद्यापीठ की ही ए I am L रख दी है, फिर I T रख दी है और फिर यहाँ पे मैंने भारत बी पी I T की सी एस सी रख दी है, ठीक है। फिर बी पी I T की सी एस डी एस रख दी है और फिर बी पी I T की I T रख दी है, ठीक है। तो ये हमारे जो है टॉप फाइव कॉलेज जो है ipu के ख़त्म हो चुके हैं। इसके बाद की प्रेफरेंस ऑर्डर मैं आपको बता देता हूँ। इसके बाद आप रख सकते हैं अपनी या तो गुरु तेग बहादुर की सी एस सी या फिर अपनी यू एस ए आर की जो सी एस वाली ब्रांच है, जैसे ए I am L हो गई, उनको आप रख सकते हो, ठीक है। मैं जहाँ तक प्रेफर करूँगा, मेरे हिसाब से भाई U S A R infrastructure wise काफ़ी अच्छा कॉलेज है, one of the best college है ipu में, बट भाई कॉलेज जो है नया है, ठीक है, तो अभी प्लेसमेंट उसकी इतनी ज़्यादा स्टैब्लिश नहीं हुई है। तो मैं अगर रिकमेंड करूँ तो भाई अखिलेश दास गुप्ता रख सकते हो, ठीक है, और गुरु तेग बहादुर रख सकते हो अपना यू एस ए आर के ऊपर। बाकी अगर आप चाहते हो यू एस ए आर को रखना तो वो भी आप रख सकते हो। फिर भाई हमने टॉप के ipu के अपने छः सात कॉलेजेस में अपनी सी एस सी रख दी होगी। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, अपने जो टॉप फाइव जो अपने ipu के कॉलेजेस हैं जो मैंने ऊपर बताए, उनकी भाई आपको सर्किटल ब्रांचेस रख देनी है। लाइक अपनी ट्रिपल ई हो गई, ई सी हो गई, ये सारी ब्रांचेस आपको रख देनी है। ज़्यादा लोअर ब्रांचेस की तरफ मत जाना, लाइक केमिकल मैकेनिकल तक मत रखना, ठीक है, क्योंकि भाई अपना ipu जो है वैसे ही टीयर थ्री कॉलेजेस में आता है, फिर उसके अंदर आप लोअर ब्रांच रख दोगे तो भाई वो ठीक नहीं रहेगा। फिर उसके बाद ना आप सी एस सी रख सकते हो। बाकी जो ipu के कॉलेजेस बचते हैं भाई काफ़ी ज़्यादा कॉलेज है, अप्रॉक्स शायद बीस कॉलेज हैं ipu के अंदर, ठीक है, तो उनकी बाकी जो बचे हुए कॉलेज हैं उनकी आप सी एस सी रख सकते हो अपना जिम्स हो गया, अपनी एच एच एम आर हो गया, ठीक है, उनकी सी एस सी रख सकते हो। बाकी ज़्यादा लोअर कॉलेजेस में जाना मैं पर्सनली रिकमेंड नहीं करता हूँ, ठीक है, ipu के अंदर, क्योंकि भाई काफ़ी ज़्यादा फिर प्लेसमेंट में दिक्कत आ रही होती है ज़्यादा अगर लोअर कॉलेजेस में जा रहे होते हैं आप तो, ठीक है। उनकी जगह पे आपको कुछ और कहीं और Counselling में कुछ अच्छा कॉलेज मिल रहा होता है तो वो आपको आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है वहाँ पे उस Counselling में, ठीक है, तो वो आप ले सकते हो। अगर आप खुद से आइडेंटिफाई नहीं कर सकते तो आप हमारा पर्सनल Counselling Support ले सकते हो। हम आपकी रे-, हम आपकी रैंक के हिसाब से placement वाइज आपको बेस्ट कॉलेज दिला देंगे। डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स है, चेकआउट कर लेना। एंड भाई ज़्यादा लोअर ब्रांच या कॉलेज की तरफ मत जाना ipu के अंदर, मैं यही रिकमेंड करता हूँ। सो अब शायद मैंने आपको काफ़ी सारी चीज़ें, नई नई चीज़ें बताई हैं इस वीडियो के अंदर, काफ़ी नई चीज़ें आप सीख गए होंगे। आपको कुछ भी डाउट होता है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो आप मेरे से, ठीक है। बाकी ipu के राउंड वन के रिजल्ट के बाद का प्रोसेस आप जानना चाहते हो तो मैं यहाँ पे वीडियो लगा दूंगा, आप देख सकते हो, ठीक है। तो अब यहाँ तक आ गए तो भाई वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thanks for watching.